चलिए, शुरुआत करते हैं कैसी खबर के साथ जो बॉलिवुद के समचमाती दुनिया के असली रंग दिखाता है और यही कहता है कि बॉलिवुद में रिष्टे वाकई बहुत अजीब होते हैं यहां कब क्या हो जाए? कुछ कहां नहीं जा सकता जी हां, एक बार फिर से एक रिष्टा तूट गया है 20 साल बाद जुदा हो गई है एक और स्टाल कपर की राहे देखे यह रिपोर्ट बढ़ती दूरियां जुदा होई राहे और 20 साल बाद तूट गया रिष्टा हस्ता मुस्कुराता ये प्यारा कपल जिसने साथ में जिद्गी के 20 बसंद गुजारे थे इन्हें ऐसे देख कोई नहीं कह सकता कि अब ये जुदा हो चुके है इनकी राहे अलग हो चुके है जी हाँ दोस्तों अरजन और उनकी वाइफ मेहर अलग हो चुके है 20 साल बाद इन दोनों ने अपने रिष्टे को खत्म करने का पूरा मन बना लिया है और इस बार ये कोई महस खबर नहीं है नहीं कोई अफवा है क्योंकि खुद इसके बारे में इस कबल की तरफ सहथिकारिक बयान जारी किया गया है कबल के उरसे जारी एक बयान में कहा गया है 20 साल के खुबशुरत सपर और बहतरी नियादों के बाद हम ये बताना चाहते है कि हमने अपनी राहें अलग करने का पैस्ता लिया है हमें लगता है कि अब समय आगया है कि हम दोनों अलग लग दिशाओं के लिए मुड़ जाए बयान में आगे कहा गया है जब हमारे पास चीज़ें आती हैं तो हम अमेशा ठोस हो जाते हैं और हम एक दूसरे के लिए और अपने प्यारों के लिए ठोस बने रहेंगे क्योंकि हमें एक नई यात्रा शुरू करनी है हम दोनों ही बेहद निजी हैं और इस बयान को सारजने करने में अजीब समय सुस करते हैं लेकिन हमारे जीवन की परस्थितियां ऐसी हैं जहां सच्चाई विक्रत हो जाती है और खो जाती है हम एक परिवार हैं एक दूसरे के लिए हमारा प्यार हमेशा के लिए बरकरार रहेगा और हम हमेशा एक दूसरे के लिए रहेंगे सबसे महतुपूर्ण बात ये है कि हमारे बच्चो मायका और मायरा के लिए हम एक दूसरे के लिए खड़ रहेंगे इसलिए हम इस समय आपके माध्यम से हमारे गोपनीता बनाय रखने के सराहना करेंगे आपके समर्थन के लिए सबी को धन्यवाद रिष्टे खत्म हो सकते हैं लेकिन प्यार बना रहता है हम इसके बारे में फिर कभी बात नहीं करेंगे अरजन और महर के इस फैसले से हर कोई हैरान है क्योंकि 20 साल का रिष्टा बहुत मैंने रखता है लेकिन शायद इन के लिए नहीं तब ही 1998 में हमेशा हमेशा के लिए एक दूजे का साथ देने की कसम खाने वाले इस कपल ने 20 साल बाद अलग होने का फैसला किया है बता दे कि कुछ दिन पहले भी एक खबर थी कि अरजन और महर साथ नहीं रह रहे हैं और अक्सर इनकी बीश मरमटाओं की खबरे भी आती रहती थी और आज इन सभी खबरों पर इनके अलगाओं पर खुद इस कपल नहीं मुहर लगा दी है वहीं सलगाओं की वज़ा कही न कहीं रितिक की एक्स वाइप सुजेन को भी माना जा रहा है जी हाँ यह कले आज से चार साल पहले शुरू हुई थी जब रितिक रोशन ने अचानक सुजेन रोशन से तलाक लिया था तब यह कहा गया कि अर्जुन के कारण ही रितिक सुजेन ने तलाक लिया और सुजेन जल्दी अर्जुन के साथ शादी कर सकती है वैसे अर्जुन मेहर और सुजैन कई सालों से एक दूसरे की बहुत करीबी दोस्त थे रितिक रोशन के अचानक तलाग के समय इसी एक अफ़ान ने अर्जुन और मेहर की घर में भी काफी उतल पुतल बचाई थी और देखिए आज 20 साल बाद ये रिष्टा भी खत्म हो गया इस रिष्टे के खत्म होने से एक बात फिर माननी पड़ेगी कि बॉलिवुड में रिष्टे और रोग पल भरे रदल जाते हैं और इसके कई उधारन बॉलिवुड के पास हैं Bureau Report, IBC 24